अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको इस्लामियात के जो आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स उनके बारे में बताऊंगी कि 7th class के कौन से क्वेश्चन आंसर्स इस्लामियात के इंपॉर्टेंट हैं और इंशाल्लाह गवर्नमेंट या प्राइवेट आपका कोई भी स्कूल हो, गवर्नमेंट हो या प्राइवेट हो, तो उनमें ये क्वेश्चन आंसर्स इंशाल्लाह इंशाल्लाह 95% आएंगे। सो let's start. यहाँ पे आपको स्क्रीन पर दिखाया जा रहा होगा, यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले बाब अव्वल आ गया। बाब अव्वल में जैसे कि तर्जुमातुल कुरान और हिफ्ज़ कुरान सारा आपका नाज़रा का पेपर आ गया। नाज़रा के पेपर में मतलब आपका हर स्कूल्स में डिफरेंट पैटर्न होते हैं। आपका जो नाज़रा का पेपर अलग दिन भी रखा जा सकता है, इस्लामियात वाले दिन भी रखा जा सकता है जब इस्लामियात का पेपर हो। सो यहाँ पे हमारे पास सबसे पहले आपका नाज़रा का पेपर आ गया जिसमें डिफरेंट सूरतें, दुआएं, हदीसें, ये तमाम चीज़ें गिवन है। नेक्स्ट इसी तरह हमारे पास आ गया बाब दोन, ईमानियात और इबादत। इसमें जो चैप्टर नंबर 1 है वो हमारे पास है अकीदा ख़त्म नबूवत। अकीदा ख़त्म नबूवत में जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number short question answers में question number 2, question number 4 and question number 5, ये आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो आपके लॉन्ग वाले इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर 2, हज़रत अबू बकर सिद्दीक का ने ख़त्म अकीदा ख़त्म नबूवत का कैसे तहफ़्फ़ुज़ किया, ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है चैप्टर नंबर 1 के अंदर। और बाकी आपका मरूज़ी टाइप गिवन है जिसमें फिलिंग the blanks, mcqs, ये तमाम चीज़ें गिवन है। तो स्टूडेंट्स जो आपका ऑब्जेक्टिव पार्ट है इसको लाजमी याद किया करें। सबसे पहले ऑब्जेक्टिव पार्ट याद किया करें, फिर उसके बाद शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन याद किया करें, ताकि आपका ऑब्जेक्टिव पार्ट में भी काफ़ी चीज़ें जो हैं वो शॉर्ट लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर आने वाली वो क्लियर हो जाते हैं, तो आपको फिर ईजिली क्वेश्चन आंसर याद हो जाते हैं। सो नेक्स्ट हमारे पास आ गया फरिश्तों पर ईमान सेकंड चैप्टर, और इसमें आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 जिसमें फरिश्तों को नूरी मखलूक क्यों कहा गया जाता है। उसके अलावा question number 4 and question number 5 ये आपका इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर है। और उसके अलावा जो लॉन्ग क्वेश्चन में आपका इंपॉर्टेंट है वो है फरिश्तों का एहतराम के बारे में इस्लामी तालीम क्या है, ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह चैप्टर आ गया 3 इस्लाम आसमानी किताबों पर ईमान। आसमानी किताबों पर ईमान थर्ड चैप्टर, और इस चैप्टर में आपके जो इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो हमारे पास हैं क्वेश्चन नंबर 2 आसमानी सहीफ़ों, और उसके अलावा question number 4 and question number 1, ये आपके इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं। और लॉन्ग में आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है कुरान मजीद की खसूसियात, और और लॉन्ग क्वेश्चन में आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर 2 जिसमें कुरान मजीद की खसूसियात और एजाज़ी शाम तहरीर करनी है आपने। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इबादात। इबादात में जो आपका फर्स्ट चैप्टर है वो है रोज़ा और इसकी फजीलत। रोज़ा और इसकी फजीलत, और इस चैप्टर के अंदर जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number 2, question number 4 and question number 5। रोज़े के बुनियादी मकासद, रोज़े के कोई से दो फ़ायद और सहरी से क्या मुराद है, ये आपका इंपॉर्टेंट है। और जो लॉन्ग वाला आपका इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर 2 जिसमें रमज़ान मुबारक के फ़ज़ाइल और ख़ास अमाल पर नोट लिखें, ये आपका आ सकता है पेपर के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसी तरह नमाज जनाजा और दीगर नमाज़ें, इनके बारे में इस चैप्टर के अंदर बताया जाएगा। सो, इसमें आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं क्वेश्चन नंबर Question number one, question number three and question number four. ये आपके तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। और जो आपके लॉन्ग वाले क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं वो है क्वेश्चन नंबर टू, फ़र्ज़ नमाज़ों के अलावा नफली नमाज़ों के नाम और औकात तहरीर करें। ये आपका इंपॉर्टेंट लॉन्ग है और ये बहुत कम, मतलब आपके ट्वेंटी परसेंट चांसेस हैं कि ये आपका पेपर में आएंगे। सो नेक्स्ट हमारे पास आ गया इसी तरह थर्ड चैप्टर आपका दुआ की अहमियत और फजीलत। और इस चैप्टर में आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है हमारे पास question number two, question number four and question number three. ये आपके तीन जो क्वेश्चन है ये आपके इंपॉर्टेंट है, जिसमें आयत आ गई, हदीस आ गई, दुआ मांगने के क्या फ़ायदे हैं ये आपको पूछा जाएगा। और उसके अलावा जो हमारे पास इसका लॉन्ग में आपके इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें कुरान और सुन्नत की रोशनी में दुआ की फजीलत और अहमियत बयान करें, ये आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया सोम, बाब सोम, जिसमें सीरत तैयबा के बारे में डिस्कस किया जाएगा। सीरत तैयबा में जो आपके फर्स्ट चैप्टर आ गया वो है अहद नबवी के माह वसाल। और इस चैप्टर में जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं question number question number two, question number four and question number five. ये आपके तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं। और जो लॉन्ग क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर वन। ये आपका वन वाला इंपॉर्टेंट है, जिसमें अब्दुल्ला बिन अबी और दूसरे मुनाफिकीन के बारे में आप क्या जानते हैं इसके बारे में लिखें। सो नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है सेकंड चैप्टर गज़वा खंदक। गज़वा खंदक के जो क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट वाले हैं शॉर्ट और लॉन्ग, उनके बारे में देखेंगे। हमारे पास जो शॉर्ट क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है वो है गज़वा खंदक में सलमान फ़ारसी, हज़रत सलमान फ़ारसी ने क्या खिदमत अंजाम दी। Second question, third question and fifth question ये आपका इंपॉर्टेंट है। और जो आपका तफसीली जो आप, आपका इंपॉर्टेंट है वो है सेकंड क्वेश्चन, गज़वा खंदक के हज़रत अली अकरम रज़ी तआला अन्हा के क्या कारनामे सरंजाम दिए। सो ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट इसी तरह हमारे पास आ गया गज़वा बनु कुरैज़ा। इसमें आपका इस चैप्टर के अंदर जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number one, question number five and question number three, जिसमें हज़रत साद बिन के बारे में उन्होंने उन्होंने बनु कुरैज़ा का फ़ैसला किस किताब के मुताबिक किया, उसके अलावा बनु कुरैज़ा कौन थे और बनु कुरैज़ा गज़वा बनु कुरैज़ा सबसे बड़ा फ़ायदा क्या हुआ, ये हमारे पास इंपॉर्टेंट है। और ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है जिसमें बनु कुरैज़ा के असबाब, वाक़यात और नताइज तीनों चीज़ें गिवन है, लेकिन पेपर में आपकी इनमें से कोई सी दो या एक आ सकती हैं लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया चैप्टर नंबर फोर, जिसमें सुलह हुदैबिया के बारे में डिफाइन किया जाएगा। और इस चैप्टर के आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है क्वेश्चन नंबर वन, सुलह हुदैबिया से पहले मुसलमान मक्का मुकर्रमा की तरफ क्यों रवाना हुए, और उसके अलावा question number four and question number three ये आपका इंपॉर्टेंट है। और जो लॉन्ग में आपका इंपॉर्टेंट है वो है तफसीली नोट सुलह हुदैबिया के ऊपर, ये आपका आ सकता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है आपका लॉन्ग क्वेश्चन। नेक्स्ट इस चैप्टर है चैप्टर नंबर फाइव, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमी सरगर्मियाँ। और इनमें आपके जो क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट हैं वो है question number Question number three, question number one and question number four, जिसमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत का फरीज़ा और उसके अलावा दरसगाह सफ़ा कहाँ कायम की गई और हज़रत मुसअब बिन उमैर की एक खसूसियत तहरीर करें, ये आपका इंपॉर्टेंट है। और इसमें हमारे पास जो लॉन्ग आपका इंपॉर्टेंट आ सकता है इस चैप्टर के अंदर वो है सेकंड क्वेश्चन, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़ तालीम और तरबियत को बयान करें, ये आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर नंबर सिक्स आ गया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर दाई अमन। इस चैप्टर में हमारे पास जो लॉन्ग शॉर्ट और क्वेश्चन आंसर जो इंपॉर्टेंट है वो है question number one, question number three and question number five, जिसमें फ़तह मक्का के मौके पर मुशरिकीन के साथ क्या सलूक किया गया, उसके अलावा इस्लाम के पहले दुनिया में अमन व अमान की क्या सूरत हाल थी, और क्वेश्चन नंबर थ्री जिसमें हर्ब फ़जार के बाद अमन का जो मुआहिदा हुआ इसका क्या नाम है, ये आपका इंपॉर्टेंट है। इसी तरह जो आपके लॉन्ग क्वेश्चन आंसर आ गए उसमें क्वेश्चन नंबर टू, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अमन के लिए कोशिशें क्या कोशिशें फरमाई, सेकंड आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया बेवला रसूल, असवाए रसूल और हमारी अमली ज़िंदगी, जिसमें सबसे पहले हमारा जो फर्स्ट चैप्टर है वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सब्र शुक्र, और इस चैप्टर के अंदर जो आपके क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट है वो है question number five and question number two. उस और इसके अलावा जो आपका लॉन्ग आ सकता है वो है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सब्र के वाक़यात पर नोट लिखें, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है चैप्टर टू, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सादा तर्ज़ ज़िंदगी और कनात। इस चैप्टर में जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number three, question number four and जो लॉन्ग आपका लॉन्ग वाला इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें सादगी की अहमियत और फजीलत पर नोट लिखें, ये आपका आ सकता है। और क्वेश्चन नंबर ये हमारे पास दो, थ्री एंड फोर, ये शॉर्ट क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो चैप्टर है आपका वो है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अंदाज़ गुफ्तगू, और इस चैप्टर में क्या आपके जो क्वेश्चन आंसर जो गिवन है उनमें आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर हैं question number four and question number two, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो आपका तफसीली नोट पर आ सकता है वो है सेकंड क्वेश्चन, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अंदाज़ गुफ्तगू की तफसीलन बयान करें, को तफसीलन बयान करें, ये आपका लॉन्ग इंपॉर्टेंट है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया इखलाक व आदाब। इखलाक व आदाब में जो आपका फर्स्ट चैप्टर है वो है हमारे पास मियाना रवी, और मियाना रवी बराबरी मसावात हमारे पास इस चैप्टर के अंदर जो आपका इंपॉर्टेंट वाला है क्वेश्चन शॉर्ट क्वेश्चन आंसर वो है question number one, question number four and question number five, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो हमारे पास लॉन्ग में आपके इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें मियाना रवी की फजीलत बयान करें। सो ये आपका लॉन्ग वाला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है सखावत व ईसार। सखावत व ईसार में जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं question number question number five, question number one and question number three, ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो आपके लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं वो है क्वेश्चन नंबर टू, ये आपका most important question number two है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया तलीम और तलीम के आदाब। इस चैप्टर में अंदर हम तलीम और इसके आदाब के बारे में सीखेंगे। सो, इसमें जो आपके लॉन्ग और शॉर्ट आपके इंपॉर्टेंट है। शॉर्ट क्वेश्चन आंसर में question number five, question number two और क्वेश्चन नंबर थ्री, ये तीन क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हैं जिसमें दीन की तालीम के हासिल करने की एक फजीलत, इल्म के हसूल के लिए सफ़र करने की फजीलत और इल्म सिखाने के दो आदाब ये आपने बताने हैं। और लॉन्ग में आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें आपका है तलीम व तालम की अहमियत कुरान और सुन्नत की रोशनी में बयान करें। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया रियाकारी और नमूद नुमाइश, बुरी आदत से इज्तनाब। और इस चैप्टर के अंदर जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट वाले हैं वो हैं हमारे पास question number five, question number two and question number three. ये आपके तीन जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। उसके अलावा जो आपके तफसीली लॉन्ग क्वेश्चन आंसर हैं उसमें आपका सेकंड क्वेश्चन नमूद नुमाइश और रियाकारी के नुकसानात तहरीर करें, ये आपका आ सकता है पेपर के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास आ गया बाब पंजम, जिसमें हुस्न मामलात और माशरत आ गई, जिसमें फर्स्ट चैप्टर आपका हकूकुल इबाद। हकूकुल इबाद के अंदर हम लोगों के हकूक, मुसाफिरों के, दोस्तों के, रिश्तेदारों के, वालिदैन के, इन तमाम हकूक के बारे में पढ़ेंगे। सो इसमें आपके जो शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number one, question number five and question number two. ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जिसमें मेहमान, ख़वातीन और साथियों के साथ हुस्न सलूक, इनके बारे में डिफाइन करना होगा। और उसके अलावा जो आपका लॉन्ग में क्वेश्चन आंसर इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर टू, इस्लामी औरतों के लिए कौन कौन से हकूक मुकर्रर हैं, ये आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया नज़्म ज़ब्त और कानून का एहतराम। तो इसमें आपके जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड एहतराम कानून, question number four and question number five, ये तीन क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हैं। उसके अलावा लॉन्ग में जो आपके इंपॉर्टेंट हैं वो है सेकंड वाला क्वेश्चन है एहतराम कानून के बारे में उस्वा हसना से मिसालें बयान करें, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास आ गया कस्ब हलाल। कस्ब हलाल इस चैप्टर के अंदर हम डिफरेंट चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे जो कि हलाल और कवायद और शरीयत के अकॉर्डिंग आती हैं। सो, इसमें आपके जो शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो है हमारे पास question number three, question number five और जो लॉन्ग के अकॉर्डिंग आपका इंपॉर्टेंट है वो है क्वेश्चन नंबर वन, जिसमें कस्ब हलाल में कानून कुरानी सुन्नत की रोशनी में नोट लिखे, यह आपका गिवन है। इसी तरह नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ जाता है कौमी अमलाक को वसाइल के इस्तेमालात और उसके इस्तेमाल के आदाब। सो, इस चैप्टर के अंदर जो आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स आते हैं वो है आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, जिसमें चोरी की मजम्मत पे एक हदीस है। उसके अलावा क्वेश्चन नंबर फाइव, सरकारी वसाइल को कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, ये हमारे पास इंपॉर्टेंट है। और नेक्स्ट हमारे पास जो लॉन्ग वाला इसमें इंपॉर्टेंट है वो है सरकारी मुलाजमत में ख़यानत की क्या क्या सूरतें हैं, ये आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट, ये आपका पेपर में आ सकता है।
नेक्स्ट हमारे पास बाब शिशम आ गया, हदायत के चश्मे और मशाहिर इस्लाम, जिसमें सबसे पहले हमारे पास आ जाता है उम्महातुल मोमिनीन। उम्महातुल मोमिनीन, इसमें जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है क्वेश्चन नंबर टू, फोर ये आपके और फाइव, ये आपके तीन जो क्वेश्चन हैं ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो तफसीली आपका नोट आ सकता है वो उम्मे सलमा पर आपका आ सकता है, उम्मे सलमा की हालात ज़िंदगी बयान करें, यह आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह चैप्टर आ गया हज़रत इमाम हसन मुज्तबा, और इसमें आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं क्वेश्चन नंबर, ये आपके आगे स्क्रीन पर क्वेश्चन नंबर फोर, ये आपका इंपॉर्टेंट है मुसलमान की हाजात पूरी करने के लिए। क्वेश्चन नंबर फाइव और question number three, three four five, ये जो लास्ट थ्री क्वेश्चन है ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट है। उसके अलावा जो लॉन्ग में आपका आ सकता है वो है हज़रत हसन रज़ी तआला अन्हा के अखलाक आदात पर नोट लिखें, ये आपका लॉन्ग में आ सकता है पेपर के अंदर। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है हज़रत सैयदा ज़ैनब बिनते अली रज़ी तआला अन्हा, और इस चैप्टर के अंदर जो आपके शॉर्ट और लॉन्ग क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट वाले हैं वो है क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें हज़रत ज़ैनब रज़ी तआला अन्हा का निकाह किनसे हुआ, ये आपको पूछा जा सकता है पेपर के अंदर। उसके अलावा क्वेश्चन नंबर फाइव ये आपका इंपॉर्टेंट है, और क्वेश्चन नंबर वन ये आपके थर्टी परसेंट चांसेस है कि ये आपका आ सकता है, जिसमें हज़रत ज़ैनब की जो शख्सियत और अखलाक पर नोट लिखना है आपने। सो नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर आ गया सहाबा कराम रज़ी तआला अन्हा, जिसमें डिफरेंट सहाबा कराम के बारे में हम पढ़ेंगे इस चैप्टर के अंदर। और इसमें आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number four, question number three and long जो आपका लॉन्ग वाला इंपॉर्टेंट है वो है लॉन्ग क्वेश्चन नंबर टू, जिसमें हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर की शख्सियत का इत्तिबा सुन्नत के हवाले से जायज़ा लेना है। सो ये आपका लॉन्ग क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है सूफिया कराम, इसमें सूफिया डिफरेंट सूफिया कराम के बारे में उनकी खसूसियात, उनकी शख्सियत किस तरह की थी उनके बारे में पढ़ेंगे। और इसमें जो आपका शॉर्ट क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है वो है हज़रत हसन बसरा। उसके अलावा हमारे पास हसन बसरी और सो इस चैप्टर में आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो हैं हमारे पास question number three, question number two and question number one. ये आपके वन टू थ्री ये तीन आपके इंपॉर्टेंट है। और जो आपका लॉन्ग वाला इंपॉर्टेंट है वो आपका हज़रत बहाउद्दीन नक्शबंदी बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के हालात ज़िंदगी तहरीर करें, ये आपका पेपर में आ सकता है। सो नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है उलमा मुफक्किरीन, और इसमें आप डिफरेंट उलमा के बारे में डिस्कस करेंगे, पढ़ेंगे, रीड आउट करेंगे। सो, इसमें हमारे पास जो शॉर्ट क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है वो है question number two, question number five, ये आपके दो इंपॉर्टेंट है। और आपका जो लॉन्ग में आ सकता है वो है इमाम बुखारी, इस ये आपका पेपर में आ सकता है। नेक्स्ट हमारे पास चैप्टर है फ़ातहीन। फ़ातहीन के अंदर जो आपके क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है question number three, question number long में आपका क्वेश्चन नंबर टू, ये आपका इंपॉर्टेंट है। और question number one, one and three ये आपका शॉर्ट में इंपॉर्टेंट है और लॉन्ग में आपका क्वेश्चन नंबर टू इंपॉर्टेंट है ये इस चैप्टर के अंदर।
नेक्स्ट हमारे पास इसी तरह बाब हफ्तम आ गया, इस्लामी तालीमात और असर हाजिर के तकाज़े। सो, इस चैप्टर में आपके जो क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है क्वेश्चन नंबर फोर इल्म नाफ़ा, क्वेश्चन नंबर फाइव इल्म तब और क्वेश्चन नंबर टू इल्म की अहमियत के बारे में एक हदीस और आयत भी आपकी आ सकती है। ये आपके मोस्ट इंपॉर्टेंट शॉर्ट क्वेश्चन हैं। और लॉन्ग में आपका जो इंपॉर्टेंट है वो है इस्लाम में इल्म पर की अहमियत पर नोट लिखें, ये आपका इंपॉर्टेंट है। इसी तरह इस्लाम में और अमन आमा, इस चैप्टर के अंदर जो आपके शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स इंपॉर्टेंट हैं वो है क्वेश्चन नंबर फोर एंड फाइव, ये दो क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट है। और लॉन्ग में अगर कोई आ सकता है आपका तो वो आपका क्वेश्चन नंबर वन आ सकता है, कुरान और सुन्नत की रोशनी में अमन आमना की अहमियत पर नोट लिखें। सो स्टूडेंट्स ये थे आपके चैप्टर इस्लामियात के 7th Class के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स थे, शॉर्ट और लॉन्ग, ये दोनों आपको बताए। उसके अलावा जो आपके फिलिंग द ब्लैंक्स, mcqs जो भी आपके मारूजी मतलब आपके ऑब्जेक्टिव टाइप में पेपर एक्सरसाइज गिवन है उसको लाजमी याद कीजिएगा। इंशाल्लाह आपका पेपर बहुत अच्छा होगा। Best of luck for your paper. फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।